पत्ना नगर निगम के अधिकारी और सफाई कर्मियों के बीच मांगो को लेकर हुई विवाद खतम होता नजर नहीं आ रहा कोरोना काल में पत्ना नगर निगम के अधिकारी और सफाई कर्मियों के बीच मांगो को लेकर विवाद खतम होता नजर नहीं आ रहा है नगर निगम के करीब 8000 सफाई कर्मी आज से हर्ताल पर चले गए 21 सुत्री मांगो को लेकर हर्ताल पर गए निगम कर्मी सड़क पर उतर टायर जलाकर सरकार और नगर निगम पर सासक के बिरोद जम कर नारे लगाए बतादे कि देनिक मजदुरों की सेवा पर रोक लगाने के सरकार के फैसली के बिरोब में सफाई कर्मी ने हर्ताल पर जाने का एलान किया इस अर्ताल में अस्थाई और अस्थाई कर्मचारी भी शामिल हैं जिसकी वज़ा से क्रोणा काल में पट्ना में साफाई, फागिंग और स्ने टाइजिसन ठप हो गया जरसल फरबरी 2020 में नगर कर्मी हर्ताल पर चले गया थे लेकिन उस समय निगम के आशवासन के बाद कर्मचारी ने अपना अंदोलन खत्म कर दिया था निगम ने भरुसा दिया था कि जल्दी कर्मचारी की निक्ति अस्थाई की जाएगी लेकिन संजोते का कारिवन अब तक नहीं किये जा सका